पिछले पांच दिनों से सारंगर जिले के सबसे बड़े ग्राम पंचायत कहे जाने वाले कौसीर में इन दिनों पानी के लिए हाहा कार मचा हुआ है दरसल पानी टेंकर मोटर खराब हो जाने से नल जल योजना पिछले पांच दिनों से ठप पड़ी है नलों में पानी नहीं आने के कारण लोगों को पीने के पानी के लिए भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है महिलाओं को कई किलो मीटर दूर जाकर बोरिंग से पानी लाना पड़ रहा है वही बोरिंग पर भी सुबह से ही महिलाओं की भारी भीर देखी जा रही है लंबी लाइनों में लगकर महिलाए पानी भरती नजर आ रही है बता दे कि समस्या इतनी विक्राल हो गई है कि महिलाओं के साथ साथ छोटे बच्चे भी पानी दूर दरास से ला रहे है लोगों को हर रोज के दैनिक कारियों के लिए जैसे की पीने के लिए कपड़े दोने वान्य घरे लुकारियों के लिए तो पानी धोना ही पड़ रहा है वही पालतू पशुओं के लिए भी पानी धोना पड़ रहा है इस औरान महिलाओं ने कहा कि ये समस्या यदि गर्मियों के सीजन में आ जाती तो हमारे लिए समस्या और भी बढ़ जाती हमारी समस्या की और अभी तक किसी प्रशासनिक अधिकारी वह कर्मचारी ने ध्यान नहीं दिया हमारे साथ हमारे छोटे छोटे बच्चे भी दूर दराज से पानी ढोने पर मजबूर हो गए है एक ही पंपर भीड होने से हमें घं कारा दिलाया जाए ग्रामीडों का कहना है कि लोग तालाब का पानी पीने को मजबूर हो गए है परंतु पांच दिन बीट जाने के बाद भी अभी तक ग्राम पंचायत की और से पानी की कोई उच्छित विवस्था नहीं की गई है नहीं लोगों की सुविधाओं के लिए पानी के टैंक कर उपलब्द कराए गए है महिलाओं और लोगों के चहरे पर मायूसी चाही हुई है वही ग्रामीडों में पंचायत के नजरियों को लेकर नाराजगी साफ साफ देखी जा रही है वही समस्या पर शेत्र के जन प्रतिनिद्यों की भी ध्यान देने की आवश स्थाएं जल्दी सुधर सकें अब देखना यह है कि लोगों को उनकी मूल भूत आवशकता पानी के लिए कितने दिन और परेशानी उठानी पड़ेगी समाचार एक्स्प्रेस के साथ सारंगर से शामकुमार पटेल की रिपोर्ट ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बल इकन को फिलिक करें हमारी चैनल को लाइप, शेर और सब्सक्राइब करें घंने वाल क्वेट एंटरप्राइब